यहीं साथियों, आज हम मूरी के खेट से सबजी के लिए सिंगोरी निकालेंगे, यह देखें, नदेखें, इतनी अच्छी हरी-हरी ताजी ताजी इस्थम और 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 गनिक है यह, सिंगोरी लियाए हूं मैं तोड़के और इसको हम यह लेंगे, और यह दोनों साइट से भी और इस साइड से भी तोड़के इसे साफ करेंगे तो चलिए पr było हम साफ कर लेते हैं यह देखिए इस तरह से हम साफ करेंगे दोनु साइड से और अलग बर्तन में हम डालते जाएंगे यह मैंने सिंगोरी साफ कर लिए और इसमें तीन आलो मैंने दोके डाल लिये हैं सिंगुरी को भी धो लिया है अब इसमें आलो उबलने तक कोकर में डाल के इसको उबाल लेंगे तो आप देखिये सरसों का तेल गरम हो चुका है पहाड़ी सबजियां सरसों के तेल महीं बनेगी तो जख्या मेंने डाल दिया पहाडी तड़का आप जीरा भी डाल सकते हैं उत्राखंड में कहीं भी जख्या आपको आसानी से मिर जाएगा ये है सूखी लाल मिर्च और दो-तीन लाल मिर्च मैंने चोटी-चोटी पीस में काटके भी जटा лиया और इसके तड़के में डाल लिए जैसी मिर्च पकती है तो इसमें हम प्याज जो है काटके डाल लेंगे तड़के की रूप में और उसको भूनेंगे हाई फ्लेम पे उसके बाद हम एक बड़ा टमाटर डालके उसको मिक्स करेंगे उसमें जो भी मसाले हम डालते हैं नमा, खल्दे, मेर्च, धनिया पाउडर जो आप खाते हैं वो आप डाल लीजिए और उसके बाद इस मसाले को मिक्स कर लीजिए mix करने के बाद हमें इसे ढख के पकाना है तो एक मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पकाएंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे यह vegetable stock मैंने डाला है आप जो है पाने भी डाल सकते हैं तो इसको एक मिनट और पकाएंगे और यह तेल छूट चुका है मसाले से बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है तो इसके बाद अब हम डालेंगे यह आलो के जो पीसिस कर लिए और जो सिंगोरी हैं उसके भी दो-दो पीसिस कर लिए जो बड़ी-बड़ी सिंगोरी थी तो सबसे पहले हम आलो डालेंगे और उसको भून-भून के पकाएंगे दो मिनट कम से कम हमें इसे भून के पकाना है और बीच में हम ढख लेंगे ताकि जो मसाले की खुश्बू है वो आलो के अंदर तक चले जाए यह दो मिनट हो गए हैं अब हमें सिंगोरी इसमें डाल लेनी है लेकिन सिंगोरी हमें निचोड के हलके हाथ से निचोड के डालनी है क्योंकि इसके अंदर पानी चला जाता है तो निचोडना बहुत जरूरी है तो यह देखिए और बस यह सबजी थोड़ी देर में बनके तयार हो जाएगी आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेड जरूर कीजिएगा दो मिनाट तक हम इसको चलाएंगे यह देखिए धनिया है आप धनिया से गानिश कर लेजिए और इसको परोसिये बहुत अच्छी रेसिपी है आप एक बार ट्राइ जरूर कीजिएगा बहुत सिंपल रेसिपी है बाई जैन